दोस्तों, यूरोपीय देशों की जियोपॉलिटिक्स भारत का नुकसान करने की बजाय भारत का बहुत बड़ा फायदा कर रही है। यूरोपियन देशों ने भारत की आर्थिक तरक्की से परेशान होकर कई बार भारत को नीचा दिखाने की कोशिश की है, लेकिन यह बात अब सच साबित हो चुकी है कि यूरोपीय देशों ने जितनी बार भारत का नुकसान करने की कोशिश की है और भारत के प्रति ईर्ष्या रखी है, तब तब भारत को इन्हीं देशों के द्वारा काफ़ी ज़्यादा फायदा हुआ है। और हाल ही में एक ऐसी खबर सामने आ रही है जिससे भारत को अपनी जियोपॉलिटिक्स पर और भी ज़्यादा गर्व हो रहा है। दरअसल यह कोई छोटी मोटी खबर नहीं है, बल्कि यह खबर कई देशों के लिए चौंकाने वाली है, क्योंकि भारत का जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट है उसमें पिछले पाँच सालों में इतना परसेंट वृद्धि हुई है जिसका अंदाज़ा खुद भारत को भी नहीं था। पेट्रोलियम प्रोडक्ट के एक्सपोर्ट में यह ग्रोथ दो लाख तिरपन हजार सात सौ अट्ठासी परसेंट की हुई है। जी हाँ दोस्तों, यह आंकड़ा द प्रिंट के इस आर्टिकल में देखा जा सकता है। इस आंकड़े ने कई देशों की नींद उड़ाकर रख दी है, क्योंकि भारत के द्वारा यूरोपीय देशों में पेट्रोलियम एक्सपोर्ट सेक्टर में इतनी ज़्यादा ग्रोथ होना इतना भी आसान नहीं है, क्योंकि यह वही यूरोपीय देश हैं जो पिछले कुछ सालों से अपने नियम कानून बार बार बदलकर भारत पर अलग अलग प्रकार की ड्यूटी इम्पोज करके भारत को यूरोपीय देशों में घुसने से रोकने के लिए कई कदम उठा चुके हैं। पूरी डेवलपमेंट क्या है, जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले भारत ने यूरोपीय देशों को जिस तरह से औकात दिखाई है उसके लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ये आपके लिए तो एक सेकंड का काम है, लेकिन इससे हमारी काफ़ी बड़ी मदद होती है। दोस्तों, European Union 27 अमीर देशों का राजनीतिक और इकोनॉमिक समूह है जो कि भारत के बिना तो नहीं रह सकता, लेकिन भारत के प्रति इनकी ईर्ष्या भी किसी से छिपा नहीं है। इन देशों ने आपस में व्यापारिक और प्रशासनिक पार्टनरशिप की हुई है, जिससे European Union के लगभग सभी देशों पर लागू होने वाले नियमों का पालन करते हैं। लेकिन एक तरफ जहां यूरोप के लगभग सभी देशों ने भारत की कई बार टांग खींचने की कोशिश की है, वहीं यूरोपियन का ही एक देश है रूस, जो कि हमेशा भारत के साथ खड़ा रहता है। ऐसे में रूस भारत के साथ अपने इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों को बैलेंस करके आगे बढ़ना चाहता है और भारत रूस की दोस्ती दुनिया को पहली बार तब दिखी जब ढाई साल पहले रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध शुरू हुआ, जिसके कारण अमेरिका ने रूस पर कई सैंक्शंस लगा दिए थे, जिसके कारण रूस का दूसरे देशों के साथ व्यापार ठप हो गया। यहाँ तक कि जो European Union के अन्य देश हैं, वह खुद रूस के साथ अमेरिकी सैंक्शन के चलते व्यापार करने से डर रहे थे और ना तो कोई प्रोडक्ट रूस को एक्सपोर्ट करना चाहते थे और ना ही खरीदने के लिए तैयार थे, जबकि इसके पहले लगभग सभी यूरोपीय देश रूस से ही कच्चे तेल को इंपोर्ट कर रहे थे। यहाँ तक कि इस समय रूस ने सस्ते दामों में कच्चा तेल ऑफर किया, फिर भी यह देश खरीदने के लिए तैयार नहीं थे। फिर उस समय भारत ने हिम्मत जुटाई और अपनी कूटनीति का इस्तेमाल करते हुए रूस से सस्ते दामों में क्रूड ऑयल को खरीदना शुरू किया।
जिसके लिए भारत ने रूस को सीधे रुपए में पेमेंट किया, क्योंकि अमेरिकी सैंक्शन के चलते यूएस डॉलर में व्यापार करना पूरी तरह से प्रतिबंधित था, जिसके चलते भारत ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रुपए को प्रमोट करने के लिए यूपीआई को एक नया रास्ता बनाया है, ताकि दोनों ही कंट्रीज आपस में बिना किसी तीसरी करेंसी का इस्तेमाल करते हुए ट्रांजैक्शन कर पाएं, जिसके चलते अब तक हमने Singapore, Malaysia, UAE, France, Nepal, UK, Mauritius और श्रीलंका में यूपीआई को लॉन्च कर दिया है। इसमें कई देश पार्शियल एक्सेप्ट करते हैं और कुछ ही देश कंप्लीटली इसे एक्सेप्ट करना शुरू कर चुके हैं। लेकिन अब अमेरिका और फ्रांस इस चीज़ से सहमत हैं और इसमें सबसे बड़ी चिंता सिर्फ अमेरिका की ही सामने आई है, जहां पर अमेरिका का कहना है कि यूपीआई को जो वैश्वीकरण भारत की तरफ से किया जा रहा है, इस समय इससे जो वेस्टर्न भुगतान प्रणाली से इन पर इम्पैक्ट पड़ेगा, जैसे कि मास्टर कार्ड, वीज़ा, इन सभी के लिए एक बड़ा खतरा माना जा रहा है, क्योंकि इनमें कई प्रकार के चार्जेस देने पड़ते हैं और इससे इन कंपनियों को मोटी कमाई होती है। लेकिन यूपीआई बहुत ही मिनिमम चार्ज पर ऑलमोस्ट सभी करेंसीज को एक्सेप्ट करने पर काम शुरू कर चुकी है। और हैरानी की बात यह भी है कि अमेरिका को जलन इसलिए भी है क्योंकि अमेरिका ने जब अपने मास्टर कार्ड और वीज़ा को शुरू किया था तो इन्हें एक मिनिमम यूज़र बेस लाने में कई सालों का वक्त लग गया, लेकिन यूपीआई ने सिर्फ दो से तीन सालों के अंदर सभी रिकॉर्ड तोड़ने शुरू कर दिए हैं, जिसके बाद अमेरिका जैसे देश टेंशन में आ गए। और जब भारत ने रूस से इस तरीके की कूटनीति का इस्तेमाल करते हुए सस्ते दामों में कच्चा तेल खरीद कर फायदा उठाना शुरू किया, तो इस समय European Union के देशों ने भारत के खिलाफ अपना दोगलापन दिखाया और भारत को रोकने की कोशिश की और भारत पर आरोप लगाने की कोशिश की कि भारत युद्ध को बढ़ावा दे रहा है और रूस की मदद करके खुद इसका फायदा उठा रहा है, जबकि देखा जाए तो भारत ने हमेशा शांति का पक्ष लिया है। फिलहाल यूरोपीय देशों ने रूस के साथ तो व्यापार करना लगभग पूरी तरीके से बंद कर दिया, लेकिन इनका मेजर ट्रेड भारत के साथ शिफ्ट होने लगा, क्योंकि खाने पीने के प्रोडक्ट से लेकर सभी प्रकार के प्रोडक्ट तो ऑलरेडी भारत के द्वारा यूरोप में एक्सपोर्ट किया जा रहा था। लेकिन जब इन देशों ने रूस से डीजल और पेट्रोलियम प्रोडक्ट लेना कम कर दिया तो इसका भारत को बहुत बड़ा फायदा हुआ, क्योंकि यूरोपीय देशों ने ज़्यादातर डीजल और पेट्रोल की सप्लाई भारत से लेना शुरू कर दी और भारत को सस्ते दामों में कच्चा तेल मिलना शुरू हो गया। इसलिए भारत के द्वारा यूरोपीय देशों को चीन और अमेरिका की अपेक्षा कॉम्पिटेटिव प्राइस में डीजल और पेट्रोलियम प्रोडक्ट भेजा गया, जिससे अमेरिका और चीन के पेट्रोलियम इंडस्ट्री की धज्जियां उड़ गईं और धीरे धीरे यूरोपीय देश पेट्रोलियम प्रोडक्ट के लिए भी भारत पर इतने ज़्यादा डिपेंडेंट हो गए कि यह अपनी डिपेंडेंसी भारत से कम कर ही नहीं सकते।
और आज के समय में भारत को European Union के लगभग सभी कंट्रीज़ का एक बहुत बड़ा मार्केट एक्सेस मिल गया है, जहां भारत के द्वारा डीजल और अन्य पेट्रोलियम प्रोडक्ट एक्सपोर्ट किया जा रहा है और इसका आंकड़ा हाल ही में जारी किया गया तो इसने सभी देशों की नींद उड़ा दी, क्योंकि भारत ने इस बीच जिस तरीके की विदेशी कूटनीति का इस्तेमाल किया है वह वाकई में तारीफ के लायक है। यह आंकड़ा अभी भी दिन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि भारत को अभी भी रूस से सस्ते दामों में क्रूड ऑयल मिल पा रहा है। और इसी बीच और आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत को इस वक्त रूस से सस्ते दामों में क्रूड ऑयल मिल ही रहा था कि इसी बीच अन्य कई देश भी भारत को सस्ते दामों में क्रूड ऑयल ऑफर कर रहे हैं, जिसमें सऊदी अरब, ओमान और ब्राज़ील जैसे देश शामिल है जो कि भारत को क्रूड ऑयल ऑफर कर रहे हैं। और आपको बता दें कि भारत में काफ़ी सारी रिफाइनरी मौजूद है, जिनमें जामनगर रिफाइनरी दुनिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी है जो कि भारत में मौजूद है और यह हर दिन लगभग बारह लाख चालीस हजार क्रूड ऑयल को रिफाइन करके पेट्रोल, डीजल और अन्य उपयोगी तेल में बदल देती है, जो कि न सिर्फ भारत में उपयोग किया जाता है बल्कि भारत की तेल रिफाइनिंग कंपनियों के द्वारा यूरोपीय देशों के साथ साथ भारत के द्वारा बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल और मालदीव जैसे लगभग सभी पड़ोसी देशों में एक्सपोर्ट किया जाता है। जबकि देखा जाए तो भारत में क्रूड ऑयल का प्रोडक्शन भी नहीं होता, लेकिन इसके बावजूद भी हम लोग ऑयल रिफाइनिंग का हब बनकर बैठे हुए हैं। आज के समय में दुनिया में लगभग सौ से भी अधिक ऐसे देश हैं जहां पर भारत के द्वारा पेट्रोलियम प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट किया जाता है, जिनमें से लगभग सोलह या सत्रह तो केवल यूरोपीय देश है जो भारत के सामने हाथ फैलाए बैठे हैं। लेकिन चाहे कुछ भी हो, भारत ने कूटनीति का इस्तेमाल करके यूरोपीय देशों को अपने आप पर डिपेंडेंट बना लिया है, जिससे अब इसका फायदा आने वाले समय में हम लोग काफ़ी ज़्यादा उठाने वाले हैं। कि आप लोगों को क्या लगता है कि यूरोपीय देश फिर से भारत को गिरने की कोशिश करेगा या नहीं? अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।